अब बॉर्णिंग इस्टुएंट टोड़ी विए डिस्कसिंग क्लास नाइन सब्जेक्ट बाइलोजी चैप्टर नम्मर थार्ड आपका चैप्टर फॉस्ट एंड चैप्टर सेगंड कंप्लीट हो गया है और इनके नोट्स आप लोग बना लीजिए और NCRT विश्ण भी कं आउट है बताएए आपको आज सब्सक्राइब किया जाएगा ओके और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब ने किया चैनल सब्सक्राइब कि यह यूट्यूब में जाएए वहां पर राइट की डॉक्टर आसी सक्षेना सब्सक्राइब दैनास्मोर अपडेट तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक चैप्टर नमबर थाट डाइवर्सिटी इन लिविंग ओगनेज्ज्ड यहाँ पर मैं जो वर्ड दिया गया डाइवर्सिटी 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 के गॉर्डिंग क्या जाए है प्लांट्स एनीमल एंड माइक ओगन इस प्लांट्स एनीमल और माइक ओगनेज्ड लिप्स इन स्पेस्पिक एरिया प्लांट्स का एनीमल्स का माइक ओगनेज्ड का इनका सभी का एक निस्सित एरिया में फांड होना ओके तो डाइवर्सिटी के गोर्डिंग अफ्लांट्स एनीमल और माइक ओगनेज्ड में लिप सिप्सिपिक एरिया इस नौन एग्या थिया थे मैंन बेसेस ऑ ख्लासिविकेशन लिए टो मैं फैस एप सीमिलारिए दिसेमिलर लेहा पर जो ख्लासिफाइग या लोग ट्रो कि यूगराटे की बीस पर हैं यूट्रीट इस पर निटिशन की बीस पर इडिफरेंट बेसे जिस बेस पर और निसको क्लासिफाइट कि रहा सकता है यह देन आप जो आगे आए आएगा हाईची लेविल हाईची लेविंस में जो आएगा पहले क्या एक गिंग्डम इसके बाद फाइलम यह दी आप एनियमल की स्टुड़ी कर रहे है फाइलम और प्लांट स्टुड़ी कर रहे है तो यहाँ पहले है डिवीजन इसके बाद क्लास देन ओर्डर इसके बाद क्या हैगा फैमली और फैमली के बाद क्या आएगा बदाएगा जीनस इसको यहां राइट की दे रहा हूं फैमली हुआ फैमली के बाद आएगा जीनस और जीनस के बाद आएगा इस्पिसीज इस हाई पाद पेटर्ण किंडम फैलम लास ओर्डर फैमली जीनस और इस्कीज यह पैटर्ण होथा इस आप बैटर्ण ओफ क्लासिफिकेशन अब इसमें आते डिपर्ड्रिफर्ट् एप्न और एप कींडम को जो डिस्काइब किया आरेज वी टेगर किंग्डम कौन कौन से हैं मॉनेरा प्रोटिस्टा फंजाई प्लांटी एनी मिलिया इस सभी के आपके फाइब किंग्डम इनके मॉनेरा का जो मैं फीचर क्या है प्रो कैरियोटिक एमॉनेरा क्या होते हैं बताहिए इसंटेर प्रोकेरियोटिक और यूनिसलूला प्रोकेरियूटिक एंड यूनिसेलूर एंड इसके कॉर्डिंग क्या जाएगा बेक्टेरिया एगजाम्बल क्या जाएगे बेक्टेरिया प्रोटिस्टा क्या होते हैं eukaryotic eukaryotic and unicellular और इसके recording क्या जाएगा, example क्या जाएगा प्रोटुस होगा monera prokaryotic unicellular prokaryotic means जिसमें क्या हूँ था primitive nucleus and one cell and protesta, these are eukaryotic unicellular means one cell similarity, both are unicellular and dissimilarity monera, prokaryotic and protesta, eukaryotic then as the fungi okay these are multicellular, eukaryotic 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 multicellular then as आप planting planting according to different division भी आप study करेंगे division first first and the thermopatr second first thermopatr and thermopatr पाइटा का में फीचर क्या है दू नौट डिफ्रेंटिटेटेड रोट इस्टेम लिप्स यहां पर लिख भी सकते हैं दू नौट डिफ्रेंटिटेड रोट इस्टेम और लिप्स दैने जा ग्योफाइटा ब्रायोफाइटा यह क्या जाएगा फर्स्ट बैस्कुलाग प्लांट यह ब्रायोफाइटा में क्या हो था नहीं सॉरी ब्रायोफाइटा इस नौट अज एम्पीवियन अप्लांट किंग्डम यसी क्या हो लेंगे तो ब्ला इसनौन अजन उन आज आज एम्पीवियन अप्लांट किंगम गाइट उन बॉर्बा इच्ट पर्स आज इस नौनाज अजन आज ऑप्लांट इंग्डेंगों then as the therophyta ho gya then briofyta आप क्या आए टेरीडोफाइटर ओके या राइट के देरा हूँ टेरीडो फाइटर और टेरीडोफाइटर बोल से फ्रस्ट बैसकुलर प्लाट्ट्ट क्या बोलेंगे निया फ्रस्ट बैसकुलर plan कें पासिखला बांग में प्रिजएंट जाइलम एफ्लोम बब बेसक्टर में जाइलम एफ्लोम एफ्लोम जाइलम एफ्लोम फोर्ट के आजाएगा जीमनो स्पर्म जि मनो स्पर्म इसके कॉटिंग के नेक्ट सीड और फिट आजाएगा ऐंग्यो स्पर्म नेन्स फ्लावरिंग प्लाट्स flowering plants इसके एकॉर्डिंग जो ग्रूप आएगे फिर्स्ट थेलोफाइटर सिगिड डायोफाइटर थार्ड टेरीडोफाइटर २ास्ट एंगिमितफर्म इन। और हर उसके कुछ न कुछ फीचर आ है ठैलोफाइटर के पर दिंग जो एक्जाम्पल आ जाएगा वह जाए एल्गी एल्गी मींज काई ब्रायो फाइटा में एक्जाम्पिल क्या जाएंगे इसके कोड़ी मॉस ग्रूप आता है देनाज़ टेरीडोफाइटा इसके कोड़ी इक्विसीटम प्लांट आते हैं जिमने स्पर में जो प्लांट आते हैं साइकस और पाइनस और एंजल स्पर में इंक्रूड आल फ्लावरिंग प्लांट्स तो इस जो भी क्लासिफिकेशन किया गया एक या आर्स वीटेकर आर्स अधिकर द्राइट प्लांट आइपकेशन किया हो एक्या किया गया आर्स प्लांट आप्लांट इस ताम इस व्लांट बाद इस जविए गीटम और विजविजटम यह लोवेस्टम में गया गया अवा एक्टिम्टम् प्रेद्टि बोला जाए हुआ में किया होगा किंग्डम में क्या हुआ इसके एचा जग्टिरिया और ए्नबीन आ यहेंगे प्रोडिपेश्टा में बिसमें एक्जांपल किया है प्रेमिंशियम हमीवा प्रोड़स ज हो अब इसमें कुछ चार्डर दिये गए है यह आपका पेज नॉम्बर 85 में है इसमें क्या दिया ओर्गनीज और और अर्गनीज और टुटाइब अब बशीति और अब बशीति और अब व्रेश नॉम्बर नॉम्ट नॉम्बर तुट इसमें क्या टॉट पैस नॉम्बर 85 बापर देखे वापर राइट किया गया ओर्गनीज में क्या प्रोकेरउटेक णे उकर्योटेक प्रोकेरउटेक य सब्सकान दोल्ण आ तो प्रोकेरउटेक य सब्सक्राइब य एउनिसल्ब्रिया जो कींग्डम वोद् वो लम को Impact इस आर प्रोकेरोटिक यूनिसेल्वर जो क्लासिफाइड किया गया बिच सैलवाल और बिदावट सैलवाल जैसे जेंड ते और जिसमें जैलवाल अब सैंड थे और बिच सैलवाल में आया यह fungi and planting fungi and planting in myself present होते हैं बट एनी में लिया without cell wall इसके लावा fungi fungus क्या होते दूनोट परफॉर्मदा फोटोसिंदेसिस बट प्लांटी क्या होता फॉर्फॉर्म जा फोटोसिंदेसिस तो एक classification दिया गया organism का इसको आप लोग ना ली दिए classification को अब यहाँ पर थ्री एंसे आर्टी कुश्चन दिये गए और उनको भी आपको कॉपी में कंप्लीट करना है बट इसके पहले आप लोग यहां पर आईए पेज नंबर 82 यह आप थ्री एंसे आर्टी कुश्चन दिये गए फर्स्ट वार्ट यू थिंग इस आप मोर वेशिक करेक्रिक्रिस्टिक फॉर क्लासिफिकेशन ऑप और इस दो कुश्य पूचे गए फर्स्ट दा प्लेस्ट वियर दी लिव जहां पर रहते हैं तो यह आप आपका अंसा वाग कर दो आजाएगे तो अब हेविटेट में एक रिफ्फ क्लासिफाई कर सकते हैं कुछ एकुटिक होते हैं तैरस्टिक दिन एस एर एर राइल दोगज लिवस इंदा डिफ्रेंट क्लाइमिटिक रिजन ऑगनिज लिफ्स कर रहे हैं डिफ्रेंट रीजन में कुछ पा question number second the kinds of cells they are made of kinds of cells बताया गया of kinds of cells में आ जाएगा युनि सेलूरा मुल्टि सेलूरा को कि पूश्य नमब सेगन what is the primitive characteristic on which the first division of organism is made तो पहला division of classification किया गया वो किस बेस्पी किया गया do not differentiated root stem leaves like as a fellow fighter लेकिन अभी इसको यहाँ पर राइट नहीं करना क्यों यहाँ पर question दूसरा पूचा गया तो कि यहाँ पर क्या what is the primary characteristic on which first division of organism is made क्या basis था और्गनिस के classification का तो यह topic आपको मिलेगा page number 80 में 7.1 वहाँ पर दिया what is the basis of classification इसको आप आप डीपले रीट कीजिए study कीजिए और नहीं आया समझें तो इससे में बताएंगे ओके दैना कुछ नमबर 3rd on what basis are plants and animal put into different categories किस बेस पे प्लांट और अनिमल को अलाला categories रखा गया तो और बेस आप nutrition plants अर्ट आट्र ट्रॉफिक बट अनिमल सार है ट्रॉफिक प्लांट में जो modern हुए यहाँ पे पेज नंबर 85 यहाँ पे भी थ्री एंसी अर्ट कुसिशन दिये गए हैं फिर्स्ट वाट इस प्रूटेरिया फॉर क्लासिफिकेशन आप अपनेश्ट बेलोंगिंग तुदा मॉनेरा एंड प्रूटेस्टर किस बेस पर क्लासिफिकेशन किया गया मॉनेरा इस आप प्रूटेस्टर इस आप यूगरोटिक डिफरेंस हो यह बट यह पूछले है सिम्मेरिटी तो अब मॉनेरा प्रूटेस्टर बहुत हार कैसे होते हैं यूनिसलूरल तुश्य नंबर सेगें इन विश किंग्डम विल प्लेस और इस विज़ दा सिंगर सेल यूगर सिंगरोट के घुटिक फूर यह पर आपका सब्सक्राइब मतबह्यें यह बताइए यह दैए प्रूटेस्टर कुछ नमर थार्ड और प्लांटी क्योंख है क्योंव यहाँ पर प्लांटी में कुछ आपके प्लांटी अप्टी इस ग्रूप में आजाए गें धैक दैन आप एक्जाम पर देहां कि फंजाई में एसपर जिलस पैंसीलियम एगरिकस फर्स क्या एगा एसपर जिलस सिकेंड क्या है पैंसीलियम और थाट क्या एगरिकस इस तीनों क्या फंगस है पपूदी भोलते हैं कि देन कुछ एक्जाम पर और भी एल्गी के हैं एल्गी के कोडिंग एक्जाम पर क्या है यूलो थ्रिक्स सेकेंड क्लैडोफोरा थार्ड अलवा फोर्थ स्पारोगारा और लास है चारा इस सभी आप क्या हैं डिवीजन थैलोफाइटा में अभी हम आपको डीपली बताएं अभी तो अलिए सम्दी है दैने जाप ग्राइटा में क्या रिक्सिया मार्केंशिया फ्यूनेरिया टेडोफाइटा में क्या है मार्सलियान फर्म और जिम्न स्पर में क्या रहे हैं साइकस पाइनस एडिसी देन एंजिस फोर्म इंक्रूड आल फ्लावरिंग प्लांट्स और यहां पर इस टेवल को भी कॉपी में आपको बनाना है एक टेवल आपको देए प्लांट्स की प्लांट्स प्लांट्स को क्लासिफाइग किया गया दू नौट डिफ्रेंसिटेटेड प्लांट बोडी लाइक थेलोफाइटर देन डिफ्रेंसिटेटेड प्लांट बोड there are two condition first without specialized bascule tissue like xylem and phloem include as the bribe fighter then as the with bascule tissue two condition do not produce seed then as a produce seed do not produce seed 32 fighter and produce seed fan arrow games fan arrow games include weird next seed and second point weird seed inside a fruit then be a next seed gymnast sperm then weird seed inside a fruit angiosperm then angiosperm classified two classes dicot and monocot have seed with two cotyledons and having seed with one cotyledons so this table you can make a copy in two tables you can make a first organism and second plants you can make a home work okay please complete first table organism then second table plants a classification is a good concept you can make a clear or chapter first or chapter number second which division among plant as the simplest organism hello fighter सेकेंड हावाट टेटोफ़टर डिफार्वां फेनरोगेम्स टेटोफ़टर फेनरोगेम से डिफर के कैसे हैं यह तो हम बताएंगे बीपली बता जायेगा और जिमने सप़र्म डिफर्फर्म एंजिस पॉर्म इसका वन पॉइंट बता दे रहा हूं जिमने स्पर्म प्लावरिंग प्लांट्स तो इसमें आप लोग ध्यार रखिए दो टेविल आपको कॉंपीट करना और्गनेज और प्लांट्स बागी डीपली हम बताएंगे नेक्स टर्ण पर अब इसके बाद आप स्टडी करें एनिमेलिया एनिमेलिया इंकुरूड आल एनिमल्स एनिमेल इया यहां प्रूड सवाफियल। परी फेरा अब यहां पर आते हैं टिफ्रेंट पालाम जहां पर यह उस फाइलम समय दिए के बहुत AI unit कि अब लेंज आते बाहुंतें पाट की फ्रट फाइलम ब्स मसस्टार चृओं और प्लांट गने हैं पारी फेरा मॉत आं energy और त secundant ओके और फाइलम पॉरिफिरा के कॉर्डिंग क्या जाएंगे में में ली क्या होते स्पॉंज कुसे एक्जाम्पल भी दिए कि इसमें यूपलेक्टेरा साइकॉन इस्पॉंजिला और इसका मैं यहां पर जो फीचर आएगा कैनाल सिस्टम कैनाल सिस्टम को बड़ क्या हो था जो वाटर है फून मैटेरियर है जो स्पंज बाड़ी में इंटर करते हैं बिदरेल बाप कैनाल सिस्टम के पार्ट होते हैं औसकुलम औस्टिया स्वरी पहले औस्टिया आएगा औसकुलम स्पंज उसिल औस्टिया क्या होता स्पंज की ब एंटर होदा स्पंज बॉड़ी में डिद्धेलब ऑस्टिया ओके ऑस्टिया ओके तो इसे एक्जाम्पर आप देहाने के यू प्लैक्टेला साइकॉन इस पॉंजला अब यहां पे नेक्स फाइलम आएगा सिलेंड ट्रेटर फर्स्ट क्या था पॉरी फेरा सेकेंड एज सिलेंड ट्रेटर सिलेंड नेक्स फाइलम है सिलेंड ट्रेटर और सिलेंड ट्रेटर को बुला जाते हैं नाइट एरिया क्या पॉलेंगे बुदाईए सिलेंड ट्रिंटर सिच इलन एड़न नाइड एडिया इसमें क्या वती नीडो बॉप्लास सेल है नीडो बॉप्लास ती बियुक्त योडिय इसके कॉर्डिंग एक एक जाम्बिन खिया लागा याओ जानी आड़ा सिने मौन जैली फिस फिस नहीं होती है तेकि इन्हें पासी की नाम के बीछे फिस होता है बट इट पकल के ऑन पर पाइस टॉ नहीं अ है तो इन्हें फाल्स पिस जैलि पिसका साइंटिफिक नीम होता ओरीलिया it is the scientific name of jellyfish then as the next phylum platyhelminthes and generally these animals commonly called flatworm in animals so the next phylum platyhelminthes platyhelminthes and generally these animals it is commonly called flatworm in the camera आदो अगले वर्म एक्जाम्प्र का देगा अपर्स्ट लिनियु और शीके लिभफ लुक थर्ड यसके बाद नेक्स्ट फइलम आएगा वह आएगा निमे टूर्ड़ा नेक्स्ट फइलम क्या रहर निमे टूर्ड़ा यसे गोलें एस कलमान्थी ज नेमे टूर्णı और एसकलमंतीस और निमेटीहलमंतीस इसके एकम जानलन जाएगा एश्केरेश 运ाँ बाउचीरिया क्या क्या है इसके बार नेक्सट absence भाईगा एनि लिडर कौन साहेगा एनि लिडर इसके acronym एक्जाम्बल आ जाएए और टॉर्म और अनिल्डा में क्या हूता किया था मतामेरिक सेमंटिक्शन पाई आधा था ने लेड़ीज़ प्लम अर्थबोडर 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 वेड़्दे आधा लगेज़ थैज़ मुटने मीज़ जात्व में ता निट्डेंट लगेड़ है क्वेरे और नग्याम अपा इस फिस फिलम इन उल्हा थिस ऑ सर्ट डंप्रेबंद अल्हाम झाम्स प्रय टैल्ब मॉल्ट को रूंप्ट व्रिव चांपड़ को बस्तार विर्प्ली यंद फिलम फिलम यंद्टर को चांपड़ उसको फिलम मोलस्का जो इन टूंग एज विलम इन एन यूनियों पाइला ऑक्टोपस काइट ओन दिया डिफेर्ट अनिमल ब्रोग्डुदा मोलस्का देन एकाइनोटर्मेटा प्रिजेंट वार्टर बैस्कुलर सिस्टम इनकुड अनिमास एंटिडॉन होलुथूरिया एकाइनस एस्टेरेस और इसके बाद आया प्रूटो कॉर् प्रूटो कॉर्टेट क्या होता इट्स बेरिफाइब बहुत दाख फीचर कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट इसका एक्जाम्बल आ जाएगा बैलेनोग्लॉसस एनीमल होता है और इसके बाद है वर्टी व्रेटर मेंस इसके कॉर्डिक हम लोग आ जाते हैं कुछ फीचर ह होते हैं नॉटो कॉर्ट प्रिजेंट दॉट्सर नर्व कॉर्ट प्रिजेंट ट्रिप्लो ब्लास्टिक दैन आजब प्या गिल्प पॉच्छ एंड सी रोमेड इड़ फीचर ऑफ वर्टी ब्रेटर दैन इसके कॉर्डिंग आएगा पाइस एंट्रेट्र पोड़ा पाइस के औरिञे पिस में ट्रूफ है एंड सिब्स हैं टाट्र पोड आ एकाएबड रेप्टिवि Aha कोftig similarities एप मेमिलिया एंपिबड में डूर अब इन टॉपिक को जो नेक्स ट्रम में हम डिसकस करेंगे डीपली स्टडी किया रहे आज सिर्फ समरी थी हाँ इस चैप्टर में आपको क्या-क्या इस्टरी करना है डाइवर्स टीटिट लिविंग और नियुक्रण अपको हम बग्या है इसे दो टेबल में आपको बताई इनको कंप्रीट कर लिए फॉर्स्ट और सेगंड प्लांट्स की ऑगनेस्ट में क्या वदाय था प्रोकरिवेटिक और यूकरिवेटिक और प्लांट् जो आउटलाइन क्लासिफिकेशन है इसको आप लोग कॉपी में कंप्रीट कर दीजिए ओक स्टुएंट तो यहाँ पे जो आपने डिफ्रेंट स्टेडी के के पहले है डिवीजन थेलोफाइटर ब्राइटर टेरीडोफाइटर जिमने स्पर्म एंजिस्पर्म एंजिस्पर् है यह थो आपनेख़ के लोग लिकथ्टर टॉट ऽणिस्फटर का लीजुटार टेन पर समय टेन थेलिटर उनि ठीन एंपनेटर मटेटार ल्टाइटर शलमन थेलिट इस एंजंधिट एंटलिटर टेलिटर का ट्रेलिटर के शलमनन थेलिटर बस् instrument स्री में मीन ताह Chaudita, then as the Hemichaudit, और इसके बाद आजा है Chaudita, Chaudita include Pisces and Tetrapoda, Pisces include Fis, and Tetrapoda include Amphibia, Reptiles, Apes, Mimelia, then Mimelia classified, first Plutotheria, second Metatheria, और last as the Eutheria, तो यहां तक, टॉपिक की समरी है, मैंने मैं टॉपिक मैंने बता दी है, जहां doubt हो, message के आपको answer provide के जाएंगे, और जिन लोगो ने अभी तक subscribe ने किया, subscribe के इससे आपको और update मिलती रहेगी, okay, thank you.